श्री राध्य बोलिये विरिंदावन धाम की जय श्री राधा रानी का नाम अमर है परंतो जानते हैं कि श्री राध्य और भगवान श्री किष्ण का मिलन कब हुआ था उस समय राधा रानी मात्र ग्यारा महिने की थी और भगवान श्री किष्ण मात्र एक दिन के थे जब प् जिस दिन माता श्री राध्यरानी और भगवान श्री किष्ण का मिलन हुआ जानते हैं कि वह दिन कौन सा था वह दिन था भगवान श्री किष्ण के जनम उस्तों का यूं कहें आज के हिसाथ से उनका जनम दिन था तब माता श्री राध्यरानी अपनी माता कीर्थी के साथ नं से आरम्भ होती है ज्यारा महिने की राधा रानी और मात्र एक दिन के भगवान श्री किष्ण जब प्रथम बार माता श्री राधिरानी और श्रीकिष्ण भगवान का मिलन हुआ यही गाथा है कि जनम मुस्तव भगवान श्री कृष्ण का बड़े धूम धाम से मनाया जाता है और माता का नाम इसी कारण से अमर है क्योंकि माता ने बहुत बलिदान दिया आपके जीवन में भी कोई समस्या है समाधान नहीं मिल लहा आप तो माता के जीवन से सीखें बिना संघर्स के विजय पराप्त नहीं होती अगर आप पहले से ही निर्णे कर लेंगे कि मेरा फायदा ही होगा तो आप काम्याब नहीं हो सकते जिन लोगों को काम्याबी मिली है उन्होंने मिहनत की है और राधेरानी का नाम यूहीं अमर नहीं है